हालो गाइज वेलकम बैक टो आज चानल आएम स्नीहा दिवेदी और आज की वीडियो लक्चर में हम करने वाले हैं कंटिन्यू क्लास एथ की मैथमेटिक्स जो की है सीबीसी बोर्ड की बुक से अगे तो अभी हम करेंगे क्लास एथ का मैथमेटिक्स जिसका हम exercise 11.2 स्टार्ट करेंगे और 11.2 का question number 1 कर रहे है the shape of the top surface of a table is a trapezium क्या बोला है question में हमें सबसे पहले कभी भी किसी मैंसुरेशन के मैंसुरेशन हो या कुछ भी हो हमें क्या करना पड़ता है question को read करना पड़ता है सबसे पहले question को अगर हम समझ लेते हैं तो हमें solution भी समझ में आ जाएगा तो question क्या कहा है the shape of the top surface of a table is a trapezium क्या बोला है जो shape है किसकी shape of the top surface of a table एक table है उसका जो top surface है ठीक है वो किस shape में है trapezium हम figure ड्रौ कर लेते हैं हमें कोई बुक में वैसे figure given भी है अगर नहीं भी given होती तो हम question के accordingly figure को draw कर लेते हैं ठीक है just suppose यह हमारी table है इस तरीके से ठीक है और यह table का top है और यह कि shape में का है table का top trapezium shape में है रहीट आप question में बोला है find area find its area find the area of its parallel sites find its area question में क्या लिखा है find its area if its parallel sites are हमीं क्या करना है इसका area निकलना है अगर इसकी parallel sites क्या क्या है 1 meter और 1.8 मतलब parallel site एक parallel site यह है और एक parallel site यह है ठीक है एक का क्या दिया है 1 meter means यह हमारा 1 meter given है question में और यह हमें 1.2 meter given है रहीट इस तरीके से इसकी लेंद कितनी है 1 meter and this is 1.2 meter अब हमें बोला है and the perpendicular distance between them is 0.8 और इन दोनों के बीच में जो perpendicular distance है मतलब इन दोनों में जो दूरी है perpendicular perpendicular means इस तरीके से ठीक है यह perpendicular जो perpendicular distance वो कितना है 0.8 meter I hope समझ में आया हमें parallel site यह है और perpendicular distance बोला है means उसका height बोला है perpendicular distance को हम किया बोल सकते है height बोल सकते है right अब हम हमी बोला है इसका area तो हम क्या करेंगे सबसे पहले यहां lien तोफिक देंगे हम क्या करेंगे सबसे पहले इसको यहां पर मैंशन कर लेंगे जो जो चीज़े हमें दी है क्या हमें दिया है पाल्य साइट चीख है वान ओफ और स्वाइब पारल्ल साइट गोफ ट्रेपेजियम एक parallel site कितनी दिया है में वन मीटर तो लिख देंगे वन मीटर फिर यहां लिख देंगे another another means दूसरी another parallel site another parallel site of trapezium कितनी दिया है दूसरी parallel site 1.2 मीटर 1.2 मीटर रैइट इतना समझ में आगया आप लोगों को one more thing guys अगर आप लोग ICSC board के students है तो don't worry आप लोग concept यहां से समझ सकते हैं और फिर उसके जो भी solutions उसको आप अपने तरीके से कर सकते हैं बट concept को यहां से आप समझ सकते हैं इन वीडियो के दूँआँ तो 1.2 2 मीटर हमें दूसरी पालर साइट दिया रही इसके बाद हमें क्या चीज गिवन है height height कितना है मैंने क्या बता है जो perpendicular distance होता है उसी को क्या कहते है height कह सकते हैं तो height कितनी होगे मैरे 0.8 मीटर अब देखे students जो हमारा area of trapezium होता है वो क्या होता है area of trapezium क्या होता है half multiply sum of two parallel sides sum of two parallel sides multiply edge चीक है यह area होता है किसका trapezium का क्या होता है half multiply sum of two parallel sides multiply by edge चीक है आई समझ में तो हम क्या क्या कर देंगे 1 by 2 multiply sum sum मतलब क्या होता है add मतलब जो parallel sides है उनका sum आएगा तो parallel sides क्या क्या थी guys 1 meter plus 1.2 meter right और multiply में 0 height height की value क्या है 0.8 meter okay तो value क्या हो जएगे 1 by 2 multiply इन दोनों को add करेंगे 1 plus 1.2 अब देखे काई students को decimal में add करना नहीं आता है हमें क्या बोला 1 add करना 1.2 तो decimal हमेशे इसके बात करते है इसके आगे हम क्या करते हैं कि 0 मान लेंगे तो 2 में 2 1 में 1 add की है तो 2 2.2 value क्या जएगे 2.2 meter multiply 8 0.8 0.8 meter okay अब देखें अब आप लोग को ये decimal का multiply करना अगर ना आए तो एक चीज बता दिती है या तो आप इसको यहाँ पर नीचे 10 लिख सकते है एक decimal अटा है यहाँ से decimal अटा है नीचे आगे 10 क्योंकि इसके बाद एक डिजिट है decimal के बाद किती डिजिट है गाई वाद तो एक 10 आ गया इसको cancel कर देंगे तो यहाँ से कर सकते है यहाँ से कहीं से भी कर सकते है तो अब 22 को 4 से क्या तो 88 आ जाएगा 10 को 10 से करेंगे तो क्या जाएगा 100 आ जाएगा तो 100 मीटर स्क्वाइर हो जाएगा अब इसका हम decimal उपर करेंगे तो यह दो जीरो से यहाँ पर क्या जगा दो डिजिट के आगे decimal लग जाएगा तो क्या जगा 0.88 meter square चीक है तो यह हमारा क्या हो जाएगा area of the top of the table यहाँ लिख देंगे area of the top of the table of table is equal to 0.88 meter square I hope आपको question समझ में है तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें अब हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे next question के साथ तब तक के लिए bye bye take care thank you so much for watching my videos keep watching keep loving keep sharing